नमस्कार दोस्तों, दसवीं क्लास की एक छात्रा थी जिसे एक छिपकली ने काट दिया और जैसा कि लोगों में इस बात की जानकारी होती है कि छिपकली के काटे कोई बचता नहीं है, तो वह लड़की बहुत ज्यादा घबरा गई। उसके जानकार के लोग, उसके आस पड़ोस के लोग एवं गांव के अन्य लोग उसके पास उपस्थित हो गए और उनमें से बहुत सारे लोग उसे कहने लगे कि अरे अरे अरे, छिपकली के काटे तो कोई बचता ही नहीं है। और यह बात लगातार कोई ना कोई बोल रहा था, उसका इलाज भी चल रहा था, लेकिन वह लड़की आधे पौने घंटे के अंदर खत्म हो गई। यह एक सच्ची घटना है, लेकिन मैं आपको इसके पीछे एक बहुत बड़ी बात बताना चाहता हूं इसके साथ जुड़ी हुई। तो बात यह है कि सबसे पहले तो आप जान लीजिए कि छिपकली कोई जहरीली जीव नहीं होती है, छिपकली में कोई पॉइजन नहीं होता है। वह किसी को काटे तो उसकी मौत नहीं होती, लेकिन वह लड़की जो खत्म हुई वह भी एक सामान्य चीज है, क्योंकि जब किसी के दिमाग में कोई बात डाल दी जाती है और वह जरूरत से ज्यादा घबरा जाए तो उस व्यक्ति की मौत डर के कारण भी हो जाती है। अब छिपकली जहरीली है कि नहीं, इसका आप जाके गूगल पर चेक कर लीजिएगा या अन्य वीडियो देख लीजिएगा, लेकिन मैं आपको साफ-साफ बताए दे रहा हूं कि इस भ्रांति को आप दूर कर दीजिएगा कि छिपकली जहरीली होती है। छिपकली जब भी काटे तो उसे एकदम नॉर्मल समझिए, क्योंकि उसमें कोई जहर नहीं होता। मैं इस घटना का जिक्र आपके साथ इसलिए कर रहा हूं क्योंकि कभी-कभी मृत्यु बीमारी के कारण होती है, तो कभी-कभी मृत्यु संशय, संशय, शंका, डर, चिंता के कारण भी हो जाती है। यही वाकया हुआ था कोरोना महामारी के टाइम पे। कोरोना महामारी में दो परसेंट का डेथ रेट था, लेकिन वास्तविकता तो यह थी कि उन मरने वालों में, में, में से भी फिफ्टी परसेंट से ऊपर लोग सिर्फ और सिर्फ डर और घबराहट के कारण खत्म हुए थे। यदि कोरोना के टाइम पे लोग हौसला से काम लेते, लोग डरे ना होते, तो आप यकीन मानिए कि मरने वालों की संख्या बहुत कम होती। तो चिंता और डर से दूर रहिए, इससे आपकी उम्र बढ़ेगी और अकाल मृत्यु का खतरा टलता है। तो चिंता और तनाव भी मृत्यु का एक बहुत बड़ा कारण होता है। इसलिए हमेशा प्रयास करिए कि सकारात्मक सोच से आप युक्त रहें, जिससे आप इस प्रकार की जो छिपकली के काटने से मर जाते हैं, बिना जहर के सांप के काटने से लोग मर जाते हैं, या कोरोना जैसी बीमारियों से लोग मर जाते हैं, तो इन स्थितियों से आप बहुत हद तक अपनी रक्षा कर सकते हैं। इसलिए सदैव खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और आपकी उम्र लंबी होगी। जय हिंद, जय भारत।